हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग झारखंड से संबंधित टोटल तीस प्रश्नों को देखेंगे। ये सारे प्रश्न आपका उत्पाद सिपाही, दरोगा, पुलिस, jssc CGL सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप झारखंड की तैयारी कर रहे हैं तो ये सारे प्रश्न आपको कर लेना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए हम लोग आज के सेशन को शुरुआत करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है आपके स्क्रीन पे। दोस्तों मैं बता दूं, ये सारे प्रश्न जो है रिपीटेड प्रश्न है, ठीक है, कोई ना कोई एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, तो आपको ध्यान से सारा प्रश्न को देखना है, सारा का आंसर भी याद करना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आते हैं टॉपिक पे, ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है दोस्तों, बाबूलाल मरांडी ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितने बार सेवा की है? बताइए, बाबूलाल मरांडी ने कितने बार सेवा किया है झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में? ठीक है, तो आप सभी को पता होगा वो जो है तीन बार अभी तक मुख्यमंत्री बन चुके हैं, यानी इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा तीन। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग नेक्स्ट पे, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, शिबू सोरेन ने किस अवधि के दौरान पहली बार झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है? पहली बार वो कब मुख्यमंत्री बने थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा दो मार्च दो हज़ार पाँच से लेकर बारह मार्च दो हज़ार सात। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर वो जो है पहला बार मुख्यमंत्री कब बने हैं, तो दो मार्च दो हज़ार पाँच से लेकर बारह मार्च दो हज़ार दस। दोस्तों शिबू सोरेन एक ऐसा मुख्यमंत्री है जो झारखंड में सबसे कम दिनों तक वो मुख्यमंत्री रहे हैं, ठीक है। एक बार जब वो मुख्यमंत्री बने थे उस समय वह मात्र दस दिन के लिए वो मुख्यमंत्री बने थे, मात्र दस दिन, ठीक है। चलिए हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दोस्तों, नेक्स्ट नंबर प्रश्न, झारखंड उच्च न्यायालय के निम्नलिखित मुख्य न्यायाधीशों में से किसने झारखंड के राज्यपाल के रूप में द्रौपदी मुर्मू की शपथ ली है? बताना है द्रौपदी मुर्मू को शपथ कितने किसने दिलवाई थी, आपको ये बताना है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा वीरेंद्र सिंह। ऑप्शन नंबर जो है बीस का राइट आंसर हो जाएगा। झारखंड के उच्च न्यायालय के दसवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? वीरेंद्र सिंह। ये दसवें मुख्य न्यायाधीश थे, आपको देखना है, दसवें मुख्य न्यायाधीश थे वीरेंद्र सिंह, जिन्होंने झारखंड के प्रथम महिला राज्यपाल के रूप में द्रौपदी मुर्मू को शपथ दिलाई थी, ठीक है। चलिए हम चलते हैं अगला प्रश्न। अगला नंबर है दोस्तों, उन्नीस सौ सात में जमशेदपुर में पहली आयरन एवं स्टील उद्योग की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, Sir Dorabji Tata. Option number जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका स्थापना कब किया गया था? तो ये इसका स्थापना 1907 ईस्वी में किया गया था। लेकिन यहाँ पर जो जो यहाँ पर बनना शुरू हुआ था वह हुआ था 1911 ईस्वी से। ठीक है, आपको इसे याद रखना है। 1914 से 1914 से जो यहाँ पर इस्पात का उत्पादन भी शुरू हो गया था 1914 से, इसको भी आपको याद रखना है। ठीक है, ये कहाँ पर है? ये जमशेदपुर में है। चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न। अगला है, पूर्वी सिंहभूम जिला में निम्न में से कौन सी सीमा है? पूर्वी सिंहभूम जिला में बताना है, यहाँ इनमें से वहाँ पर जो है कौन सी सीमा है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा दलमा रेंज। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, दलमा रेंज। चलिए हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न। अगर ये भी पूछेगा कि जो पूर्वी सिंहभूम है वह कब बना था, तो ये भी आप याद कर लीजिए, कब बना था? 1990 में, 1990 में बना था। ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, गिरिडीह जिला कहाँ स्थित है? बताइए गिरिडीह जिला कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा लगभग उत्तर छोटा नागपुर डिवीजन के मध्य भाग में स्थित है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं बता दूं जो गिरिडीह जिला है वो कब बना है? तो 1972 में बना है। और कहाँ से अलग होकर बना है? तो हजारीबाग जिला से अलग होकर बना है। ठीक है दोस्तों, और एक बात और भी याद रख लीजिए, जो गिरिडीह जिला है उसका जो क्षेत्रफल है दोस्तों वो है चार हज़ार आठ सौ तिरपन, चार हज़ार आठ सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर उसका क्षेत्रफल है। आइए हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट है अगला नंबर, झारखंड में किस जिले में भारत में धातु कर्म कोयले के सबसे अच्छे गुण पाए जाते हैं? कौन से जिले में? तो वो जिला है दोस्तों गिरिडीह। गिरिडीह जिला में जो है वहाँ पर धातु कर्म कोयले का सबसे अच्छा गुण पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो है ये वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट है अगला नंबर, योगिनी शक्तिपीठ झारखंड के किस जिले में? बताना है आपको योगिनी शक्तिपीठ कौन सा जिले में है? तो ये गोड्डा जिले में। ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा, गोड्डा जिला। नेक्स्ट आइए अगला नंबर। अगला है झारखंड में भारत की जनजातीय जनसंख्या कितने प्रतिशत है? वो जनजातीय जनसंख्या का बताना है। तो यहाँ पर जनजातीय जनसंख्या आठ पॉइंट चालीस प्रतिशत है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा, आठ पॉइंट चालीस प्रतिशत, सॉरी हाँ आठ पॉइंट चालीस प्रतिशत। चलिए हम चलते हैं अगला प्रश्न।
अगला है, झारखंड के जनजातीय जनसंख्या मुख्यतः किस धर्म का पालन करते हैं? मुख्यतः बताना है, तो जितना जनसंख्या है मुख्यतः सबसे अधिक कौन सा धर्म को लोग मानते हैं? तो आपको क्या देखना है, वो लोग सबसे अधिक हिंदू धर्म को मानते हैं। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए झारखंड में टोटल जनजाति जो है वो 47 जनजाति पाई जाता है झारखंड में। ठीक है, लेकिन सबसे अधिक जो है वो ये लोग हिंदू धर्म को ही मानते हैं। ठीक है, चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न। अगला है, गरुड़ पुराण में निम्न में से कौन सी पेंटिंग भी मिलती है? बताना है गरुड़ पुराण में कौन सी पेंटिंग भी मिलती है? तो आप पतिकार का पेंटिंग मिलता है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला नंबर, झारखंड के संगीत के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? बताना है संगीत के संदर्भ में कौन सा जो कथन है वो सही है। चलिए हम लोग ऑप्शन पढ़ के देखते हैं। आमतौर पर आदिवासी प्राकृतिक का है, एकदम सही, यहाँ पर प्राकृतिक का ही होता है। ठीक है, नेक्स्ट है, यह पश्चिम बंगाल और बिहार के साथ समानता है, ये भी सही है, बहुत कुछ समानता मिलता है। संगीत केवल धार्मिक व्यक्ति के लिए नहीं, ये गलत है, धार्मिक व्यक्ति के लिए सिर्फ धार्मिक व्यक्ति के लिए नहीं होता है संगीत, गलत है। उपरोक्त में से सभी, ये सभी नहीं है, सिर्फ दो है, एक और दो वाला। कौन सा ऑप्शन में एक और दो दोनों दिया हुआ है? ऑप्शन नंबर जो है ए में इसका एक और दो दोनों दिया हुआ है। चलिए हम चलते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दोस्तों, झारखंड की प्रथम राजभाषा कौन सी है? तब से पता है हिंदी है। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका राइट आंसर हो जाएगा हिंदी। झारखंड की प्रथम राजभाषा क्या है? तो हिंदी है। ठीक है, और पूछेगा कि झारखंड में कुल द्वितीय राजभाषा कितना है, दूसरी राजभाषा कितना है? तो यहाँ पर सोलह है। झारखंड में दूसरा राजभाषा कितना है? सोलह है, जिसमें से आप कुड़ुक हो, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, ये सब सारा आ जाता है। ठीक है, चलते हैं अगला प्रश्न। झारखंड अपने राज्य की सीमा कितने राज्यों के साथ साझा करता है? झारखंड अपने राज्य की सीमा जो है कितने राज्य का वो टच करता है, यानी साझा करता है? तो पाँच। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। पाँच कौन कौन है दोस्तों? तो एक बिहार हो गया, दूसरा उड़ीसा हो गया, तीसरा बंगाल हो गया, चौथा छत्तीसगढ़ हो गया और पांचवा उत्तर प्रदेश हो गया। ये जो पांच राज्य है वो झारखंड को टच करता है। नेक्स्ट हम आते हैं अगला नंबर, दामोदर नदी की कुल लंबाई कितनी है? अगर पूरा लंबाई पूछा जा रहा है, ठीक है, अगर पूरा बोलेगा तो पाँच सौ बावन किलोमीटर होगा, पूरा बोलेगा तो, ठीक है, पूरा बोलने से पाँच सौ बावन किलोमीटर। लेकिन अगर बोले सिर्फ झारखंड में कितना बहती है, तो झारखंड में दो सौ नब्बे किलोमीटर बहती है। कितना? दो सौ नब्बे। झारखंड दो सौ नब्बे, और पूरा बोलेगा अगर तो पाँच सौ जो है बान बावन किलोमीटर, सॉरी पाँच सौ बानवे किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, मैं बता दूं जो दामोदर नदी है वो झारखंड की सबसे लंबी नदी है। ठीक है, और सबसे प्रदूषित नदी भी यही है। चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न।
नेक्स्ट है, झारखंड की कौन सी नदी को सोने की नदी भी कहा जाता है? सोने की नदी कौन सा नदी है? वो है स्वर्णरेखा। दोस्तों स्वर्णरेखा नदी में सोना का अंश पाया जाता था, इसलिए इसका नाम स्वर्णरेखा नदी पड़ा है। ठीक है, चलते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न। अगला है, पारसनाथ चोटी गिरिडीह झारखंड में स्थित है। ठीक है, बोला जा रहा है कि पारसनाथ जो चोटी है गिरिडीह झारखंड में स्थित है। धर्म का पवित्र स्थल है, यानी कौन सा धर्म का वो पवित्र स्थल है? तो दोस्तों जैन धर्म। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, जैन धर्म। ठीक है, अगर पूछे जो पारसनाथ है उसका ऊंचाई कितना है तो तेरह सौ पैंसठ मीटर, तेरह सौ पैंसठ मीटर। अगर फीट पूछेगा तो चार हज़ार चार सौ अठहत्तर फीट, अगर फीट में पूछेगा तो इतना होगा। ठीक है, और ये कहाँ पर है ये? तो ये है गिरिडीह जिला में। नेक्स्ट नंबर आते हैं अगला नंबर। अगला नंबर है दोस्तों, थोड़ा सा पीडीएफ खराब है तो मैं पढ़ देता हूँ, आपको ध्यान से सुनना है। पश्चिम से पूर्व की ओर झारखंड की विस्तार कितना है? पश्चिम से पूर्व आपको बताना है, पश्चिम से पूर्व। तो पश्चिम से पूर्व है दोस्तों कितना है? पश्चिम से पूर्व लंबाई आपको बताना है, कितना विस्तार है आपको बताना है पश्चिम से पूर्व। तो दोस्तों आपको याद रखना है जो पश्चिम से पूर्व की लम, जो लंबाई है वो है चार सौ चार सौ तिरसठ किलोमीटर होगा, है ना, चार सौ तिरसठ किलोमीटर पूर्व से पूर्व पूर्व से पश्चिम। ठीक है, अगर यही पूछेगा कि उत्तर से दक्षिण कितना है, उत्तर से दक्षिण, तो वो कम है, कितना है? तीन सौ अस्सी किलोमीटर। दोनों आपको याद रखना है, दोनों पूछ सकता है। ठीक है, चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न। अगला है, झारखंड की सबसे ठंडी जगह कौन सी है? तो ऐसे पता आपको कौन है? नेतरहाट है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नेतरहाट। चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न। अगला है दोस्तों अगला नंबर, शताब्दी स्टेडियम झारखंड के किस जिला में स्थित है? शताब्दी स्टेडियम ये दोस्तों रांची जिला में स्थित है। ऑप्शन नंबर जो है डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, रांची जिला। चलिए आते हैं हम लोग अगला प्रश्न। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, झारखंड की कौन सी जनजाति साधारण शिल्पकारों से मिलकर बनती है? तो वह जनजाति है दोस्तों महली। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, महली जनजाति। महली जनजाति सामान्यतः बांस का जो सामान बनता है वो बनाते हैं, जैसे कि टोकरी हो गया, ये सब सामान जो है महली लोग ही बनाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट नंबर आते हैं अगला नंबर, झारखंड में रजरप्पा किस नदी पर स्थित है? रजरप्पा कौन सा नदी बताना है। ठीक है दोस्तों, रखना है जो रजरप्पा है वो दामोदर और भैरवी नदी पर बना हुआ है, दोनों नदी का वहाँ पर संगम होता है। तो यहाँ पर सिर्फ दामोदर है तो इसको दामोदर ऑप्शन नंबर डी मार देना है। ठीक है, और कहीं भैरव नदी रहेगा तो भैरव नदी भी दोनों ही एक जगह पर मिलता है। ठीक है, चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न।
झारखंड में स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? तो स्वर्ण स्वर्ण मंदिर कहने का मतलब क्या है दोस्तों? सूर्य मंदिर को ही स्वर्ण मंदिर बोला जाता है, ठीक है। तो ये कहाँ है? रांची में है, ठीक है। तो रांची देखिए ऑप्शन में तो रांची कहीं दिया हुआ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर बुंडू, बुंडू और एग्जैक्ट जगह दे दिया है, रांची के अंतर्गत ही बुंडू आता है, ठीक है। तो बुंडू में ही ये जो है मंदिर अवस्थित है, ठीक है। रांची से लगभग कितना? 40 किलोमीटर दूर होता है, 40 किलोमीटर दूर ये मंदिर स्थित है। चलते हम चलते हैं अगला प्रश्न। अगला है दोस्तों नेक्स्ट नंबर, झारखंड विधानसभा में एंग्लो इंडियन समाज के मनोनीत प्रतिनिधि कौन है? तो वह है दोस्तों ग्लेन जोसेफ गाल्टा गाल्स्टीन। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ग्लेन जोसेफ गाल्स्टीन। चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न। झारखंड के पेंशन योजना के लाभार्थियों का मिलाने वाली संशोधित राशि क्या है? यानी मिलने वाली, यानी कितना मिलता है वो लोगों को, ये पूछा जा रहा है। मिलाने मिलने वाली संशोधित राशि क्या है? तो अभी प्रेजेंट टाइम में दोस्तों 750 है, लेकिन ये जब स्कीम बना था ये पेंशन योजना, उस समय पाँच सौ रुपये मिलता था। कितना मिलता था? 500। लेकिन 2017 में, 2017 में इसको संशोधित करके जो बढ़ा दिया गया, प्रत्येक महीना उन लोग कितना मिलता है? तो 750 मिलता है। आइए हम आते हैं अगला प्रश्न। झारखंड के विधानसभा के वर्तमान स्पीकर कौन है? अभी प्रेजेंट टाइम में स्पीकर कौन है? तो आप सभी को पता होगा अभी कौन है स्पीकर, तो रविन्द्रनाथ महतो है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया हुआ तो याद रखना है रविन्द्रनाथ महतो जो है वो अभी प्रेजेंट टाइम में स्पीकर है, जो कि झामुमो से हैं वो, ठीक है। आगे चलते हैं। झारखंड राज्य में कितने उप विभाजन है? झारखंड राज्य में कितने उप विभाजन है? तो झारखंड राज्य में जो अभी उप विभाजन है वो है दोस्तों टोटल 45 है। ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर तो 45 कहीं दिया ही हुआ नहीं है, ठीक है। 45 होगा टोटल, कितना होगा? 45। तो इसके आसपास जो है उसको मार सकते हैं आप, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में 45 हो गया है, ठीक है। पहले 38 था लेकिन अब 45 हो, 38 को नहीं मारना है, अभी 45 मारना है, ठीक है। चलते हैं हम लोग, चलते हैं अगला प्रश्न। अगला है 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड के किस जिले में साक्षरता दर सबसे कम है, यानी सबसे कम पढ़ा लिखा कौन सा जिला में, आपको ये बताना है। तो दोस्तों सबसे कम पढ़ा लिखा अगर पूछेगा तो वो तो पाकुड़ हो जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन देख रहे हैं उसमें से अगर पूछ रहा है तो सबसे कम लोहरदगा होगा। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन में देखना होता है चार ऑप्शन में से सबसे कम पढ़ा लिखा कहाँ है। और सबसे कम अगर पूछेगा तो हो जाएगा पाकुड़, है ना, पाकुड़। लेकिन पाकुड़ जो है ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, ऑप्शन में नहीं पाकुड़ है।
अगला नंबर चलते हैं, झारखंड में कौन से स्थान को भगवान हनुमान का जन्म स्थान भी कहा जाता है? कौन से स्थान को? तो वह स्थान है दोस्तों अंजन ग्राम। ऑप्शन नंबर जो है बीस का राइट आंसर हो जाएगा अंजन ग्राम। ये कहाँ पर है दोस्तों? ये गुमला जिला में। कहाँ है? गुमला, ये गुमला जिला में, ठीक है। चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है, झारखंड की उत्तर कोयल नदी कहाँ से शुरू होती है? उत्तर कोयल नदी बताना है वो कहाँ से शुरू होता है? तो झारखंड के पठार के मध्य भाग से शुरू होता है। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, झारखंड के पठार के मध्य भाग से। तो दोस्तों जो भी फैक्ट रहता है क्वेश्चन में वो सारा मैं बताते हुए आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। तो आप लोग कोई समस्या नहीं होगी। प्रश्न भले ही तीस रहता है लेकिन कम से कम मैं पचास साठ में तैयारी करा देता हूँ, ठीक है। तो अगर आप सभी सेट अगर मेरा आप देखते होंगे तो अभी तक ये सारे प्रश्न का उत्तर आप आपको खुद पहले ही पता चल गया होगा, ठीक है। तो आपको सारा देखना है ताकि आपका पकड़ अच्छा बने, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।